आज के इस वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, resume क्रिएट करेंगे फ्रेशर्स के लिए, ठीक है। तो resume क्रिएट करने का दो वे होता है। एक तरीका होता है कि आप मैनुअली एम एस वर्ड में सारी चीज़ें खुद से करो। दूसरा तरीका होता है कि आप टेम्पलेट्स का यूज़ करके डायरेक्टली resume बना सकते हो अपना। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, टेम्पलेट्स यूज़ करेंगे। तो आपको ब्राउज़र पे टाइप करना है resume फॉर्मेट for freshers, ठीक है। तो बहुत सारा वेबसाइट यहाँ पे आएगा। तो सबसे पहला यहाँ पे लाइफ करियर करके एक वेबसाइट है, इस पे आप अगर विज़िट करेंगे तो यहाँ से भी आप क्या कर सकते हैं, अपना resume क्रिएट कर सकते हैं। नेक्स्ट करके बहुत सारे स्टेप्स होते हैं नो एक्सपीरियंस फ्रेशर्स के लिए, स्टूडेंट है यस, उसके बाद आपको अपनी डिग्री देनी होती है और इस तरीके से टेम्पलेट उठा के आप क्या कर सकते हैं, resume क्रिएट कर सकते हैं अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस इस तरीके से आते हैं, ओके। फिर और भी बहुत सारे पेज होते हैं, जैसे यहाँ पे हम दिखाएं resume फॉर्मेट for freshers में जेटी एक वेबसाइट है, ये भी अच्छा टेम्पलेट प्रोवाइड करता है। यहाँ पे भी सेम स्टेप्स ही आपको फॉलो करने होते हैं resume बनाने के लिए। तो हम जो resume क्रिएट करेंगे वो हमारा resume कुछ इस तरीके से क्रिएट होने के बाद दिखेगा, जो कि बहुत ही ईजी है इसको बनाना, क्योंकि हमारे पास टेम्पलेट पहले से ही ये लोग प्रोवाइड कर देंगे, हमें बस उन टेम्पलेट्स को यूज़ करके अपना resume क्रिएट करना होगा, ठीक है। तो चलो वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। ओके, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमारा ब्राउज़र ओपन करेंगे और यहाँ पे टाइप करेंगे resume फॉर्मेट for freshers, ठीक है। फिर हमें ये वाली वेबसाइट को ओपन करना है, जेटी, ठीक है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये इस तरीके से ओपन हो जाएगा। तो आपको करना क्या है, क्रिएट योर resume नाउ पे क्लिक करना है, ओके। क्रिएट माई resume, इस पर क्लिक करिएगा तो यहाँ पे how long have you been working, तो हम फ्रेशर्स के लिए कर रहे हैं तो यहाँ पे ज़ीरो से थ्री इयर्स हम सेलेक्ट करेंगे। फिर are you a student, yes. Then हमें करना क्या है, यहाँ पे आपको अपनी एजुकेशन की लेवल डिफाइन करनी है, तो हम बैचलर्स हैं, ठीक है, ग्रेजुएशन किया हुआ है तो बैचलर्स को सेलेक्ट करेंगे। देन हमारे पास resume का टेम्पलेट आ चुका है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, बहुत सारे टेम्पलेट्स हैं यहाँ पे, तो हम इस वाले टेम्पलेट का यूज़ करेंगे अपने resume को क्रिएट करने के लिए। तो इस पर क्या करते हैं, क्लिक करते हैं, चूज़ टेम्पलेट। देन यहाँ पे नो स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच, आप यहाँ पे अपना पुराना resume भी अपलोड करेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट डेटा फिल हो जाएगा आपके टेम्पलेट में, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, स्क्रैच से स्टार्ट कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, देन नेक्स्ट करेंगे। तो ये क्या करेगा, वो सेम टेम्पलेट जो हमने सेलेक्ट करा है वो हमारे सामने रख देगा। तो अब हमें करना क्या है, यहाँ पे अपने डिटेल्स फिल करनी है। तो यहाँ पे हो गया नेम, सर नेम, ठीक है। फिर यहाँ पे आपको अपना प्रोफेशन देना है, तो जावा डेवलपर, लोकेशन है हमारा दिल्ली, इंडिया पिन कोड आ गया हमारे पास। फ़ोन नंबर यहाँ पे दे दीजिएगा, ये रैंडम नंबर हम लिख रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमें क्या करना है, एक ईमेल आईडी देनी है, ठीक है। इतना करने के बाद आप क्या कर सकते हैं, आप अपना सोशल मीडिया का यूआरएल भी दे सकते हैं, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, ये ऑप्शनल है, इसको अभी स्किप कर रहे हैं। नेक्स्ट करते हैं यहाँ पे। उसके बाद अभी नेक्स्ट करेंगे तो अब हमें एजुकेशनल डिटेल फिल करना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करते हैं, एजुकेशनल डिटेल फिल कर देते हैं हम। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने कॉलेज का नेम लिखना है, ओके। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी डिग्री देनी है, तो हमारा डिग्री है BCA, bachelor of computer application, तो वो यहाँ पे नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे हम करेंगे क्या, एंटर अ डिफरेंट डिग्री करेंगे और यहाँ पे क्या करते हैं, बीसीए लिख के देखता हूँ, तो बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन यहाँ पे आ गया, ठीक है। Field of study computer application, ठीक है। उसके बाद मंथ ये मई में स्टार्ट हुआ है, ईयर, ठीक है, कब तक कंप्लीट होगा, एक्सपेक्टेड ग्रेजुएशन डेट कंप्लीट कब हुआ था तो यहाँ पे दे देते हैं, या फिर मान लो ये 2025 में कंप्लीट होगा, ठीक है। फिर क्या करते हैं, नेक्स्ट वर्क हिस्ट्री, तो जॉब के लिए हम resume क्रिएट कर रहे हैं, तो जॉब सीकिंग, ठीक है। फिर नेक्स्ट करेंगे, अगेन हमें क्या करना है, नेक्स्ट करना है, तो जॉब टाइटल, तो यहाँ पे हम क्या हैं, हम हैं डेवलपर, तो वेब डेवलपर के लिए हम क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं, अपना resume बना रहे हैं। तो एम्प्लॉयर नॉट एप्लीकेबल नहीं है। यहाँ पे अगर आपने पहले कोई जॉब करी है तो आप यहाँ पे दे सकते हैं। तो हम क्या कर रहे हैं, इंटर्नशिप किए हुए थे, ठीक है, तो वही यहाँ पे मेंशन कर दे रहा हूँ मैं। तो स्टार्ट डेट इसका दे देते हैं 2023 और एंड डेट दे देते हैं 2024, ठीक है। और इंटर्नशिप हमारा जो था वो हमने जावा पे करा था।
देन क्या करते हैं, जावा वेब डेवलपर। अभी क्या करता हूँ मैं, यहाँ पे हमें कंपनी का नेम देना है, कहाँ पे हमने इंटर्नशिप करी तो कंपनी का नेम यहाँ पे दे दिया। नेक्स्ट करेंगे तो ये हमें एक दूसरे पेज पे ले जाएगा। ऐड रिकमेंडेशन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे कुछ चीज़ें फिल कर दी है इसने हमारे वर्किंग एक्सपीरियंस से रिगार्डिंग। नेक्स्ट करते हैं, ठीक है। स्किल्स में क्या करना है, हमें स्किल्स देनी है, ठीक है। तो यहाँ पे हम स्किल्स में अभी क्या करेंगे, हमारी स्किल्स ऐड करेंगे। स्प्रिंग फ्रेमवर्क, जावा, जेएसपी, ठीक है, ऐड मोर, यहाँ पे एसक्यूएल। उसके बाद क्या करते हैं, नेक्स्ट करते हैं और कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे हमें एक और ऑप्शन आ रहा है हमारे स्किल्स से रिगार्डिंग, जिसका भी हमने इंटर्नशिप करा है, एक्सपीरियंस है, उसके रिगार्डिंग यहाँ पे एक टेक्स्ट लिखा हुआ जो कि resume में दिखेगा। तो क्या करते हैं, इसको ऐड कर देते हैं एक्स्ट्रा सेक्शन में, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये हमारा चीज़ें ऐड हो चुका है। अभी सर्टिफिकेट्स वाला एक सेक्शन ऐड कर देते हैं हम। तो यहाँ पे सर्टिफिकेट का सेक्शन ऐड करता हूँ मैं और पर्सनल डिटेल्स का भी सेक्शन ऐड करता हूँ। तो सबसे पहले पर्सनल डिटेल में क्या करते हैं, डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे हमें देना है। तो यहाँ पे इंडियन, उसके बाद ये होगा सिंगल और नॉट एप्लीकेबल, ठीक है। इतना ही पर्सनल डिटेल काफ़ी है। उसके बाद नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे हमें जो भी हमने सर्टिफिकेशन किया हुआ है वो हमें देना है, ठीक है। तो यहाँ पे उसका डेट ले लेते हैं, हमने किया हुआ है गूगल क्लाउड, ओके। देन क्या करते हैं, नेक्स्ट करते हैं। अभी हमें क्या करना, कुछ चीज़ें अगर मान लो ऐड करनी है जैसे फ़ोटो, तो यहाँ पे एडिट पे क्लिक करेंगे और हम क्या करते हैं, फ़ोटो अपलोड करते हैं। तो फ़ोटो हम सेलेक्ट कर लेते हैं। डाउनलोड्स में हमारे पास हमारी फ़ोटो पड़ी हुई है, ये रही। तो इसको ओपन करेंगे और पिक्चर को थोड़ा हम क्या करते हैं, इस तरीके से रखते हैं, ठीक है। सेव। तो ये क्या करेगा, हमारा फ़ोटो सेट कर देगा हमारे resume में।
तो फ़ोटो आ गया यहाँ पे। और कुछ चीज़ें हम ऊपर नीचे भी कर सकते हैं अपने हिसाब से। सेव एंड नेक्स्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देख लो प्रीव्यू दिख रहा है हमारे resume का। अब क्या करना है, हमें इसे डाउनलोड करना है। लेकिन अगर आपको कुछ चीज़ें अगर मान लो ऊपर नीचे करनी है, जैसे वर्क हिस्ट्री को ऊपर कर सकते हैं आप इस तरीके से, स्किल्स को यहाँ पे सेट कर सकते हैं, एजुकेशन, पर्सनल डिटेल और सर्टिफिकेट जो है वो कर देते हैं स्किल्स के जस्ट बाद। तो ये हमारा resume बन चुका है, ठीक है, परफेक्ट एकदम resume है। और अगर आपको कुछ मान लो चेंजेस करना है, एडिट करना है, तो आप इस तरीके से यहाँ पे क्लिक करके कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे इंटर्नशिप करी थी, ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, मेंशन करेंगे इंटर्नशिप थी हमारी ये, नेक्स्ट कर देंगे, okay, then again save and next, no thanks. तो यहाँ पे देखो ये हमारा एडिटेड वाला पार्ट भी दिख रहा है, ठीक है। तो ये हो गया कंप्लीट resume बन के। अब हमें क्या करना है, इसे डाउनलोड करना है। तो डाउनलोड करने के लिए डाउनलोड बटन पे हम क्लिक करेंगे तो हमें लॉगिन करने बोलेगा और शायद ये पेमेंट के लिए भी चार्ज करेगा। तो उसके लिए आपको करना क्या है, आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है इस पर्टिकुलर पोर्शन का, ठीक है। और अगर मान लो स्क्रीनशॉट में भी ब्लर आता है तो फिर आप क्या करेंगे, स्क्रीन रिकॉर्ड कर लो, सारी स्क्रीन रिकॉर्ड कर लो। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अपने रिकॉर्डिंग वाले पार्ट से। तो यहाँ पे अगर हम दिखाएं तो ये मेरा वीडियो है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, इस पर्टिकुलर पोर्शन का स्नैप लेते हैं। तो अब क्या करेंगे हम यहाँ पे कैप्चर सेलेक्टेड पोर्शन, ठीक है। तो इस वाले पर्टिकुलर पोर्शन को हम क्या करते हैं, कैप्चर करते हैं। देन क्या करेंगे, कैप्चर करेंगे तो ये resume हमारे पास देखो ये हमारा स्क्रीनशॉट आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप इसको रख सकते हैं, ले सकते हैं, क्योंकि अगर हम ओरिजिनल पेज का बात करें, ब्राउज़र पे चलें, तो जब हम स्क्रीनशॉट लेने का ट्राई कर रहे हैं या फिर प्रिंट का ट्राई करेंगे तो ये ब्लर हो जाएगा, कुछ नहीं आ रहा वहाँ पे, क्योंकि इन्होंने पेड पे रखा हुआ, ठीक है। पेड है, पेमेंट करेंगे तभी होगा, लेकिन हमें तो ऐसा नहीं चाहिए, हमें तो फ्री में चाहिए। तो फ्री के लिए आपको क्या करना है, या तो आप स्क्रीन रिकॉर्ड कर लो, फिर उस रिकॉर्डिंग में से स्नैप ले लो, या फिर आप क्या कर सकते हैं, लॉगिन करके डाउनलोड कर सकते हैं पे करके अमाउंट, ठीक है। तो ये हमारा resume बन गया, बड़ा ही ईजी था। आज के टाइम पे किसी के पास इतना टाइम नहीं है कि वो एम एस वर्ड में सारी चीज़ें मैनुअली करेगा, टेम्पलेट उठा के ऐसे ही resume बनता है आज के समय पे, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर दो।